सब्सक्राइब कीजिए admission wale ustad channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट mdcat video सबसे पहले देखने के लिए।
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। Today our topic is how to start mdcat preparation. My name is doctor Zubaria. अगर आप भी 2023 में mdcat देने वाले हैं तो ये वीडियो है आपके लिए। मैं आपके साथ आज mdcat की Preparation के लिए कुछ पॉइंट्स को डिस्कस करूंगी, तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है mdcat stand for medical and dental college admission test. Pakistan में mbbs या bds में एडमिशन के लिए ये टेस्ट पास करना ज़रूरी है और गवर्नमेंट एडमिशन के लिए बहुत अच्छे मार्क्स भी चाहिए। mdcat की Preparation से पहले आपको इसके सब्जेक्ट्स के बारे में पता होना चाहिए। इसमें हमारे पास फोर मेन सब्जेक्ट्स आ जाते हैं, जिसमें biology, chemistry, physics and English आती है। इसमें उर्दू और पाक स्टडी शामिल नहीं होती। लॉजिकल रीजनिंग में आपको बहुत ज़्यादा Preparation की ज़रूरत नहीं होती, इसमें जस्ट कॉन्सेप्ट एंड प्रैक्टिस होती है। फॉर एग्जाम्पल 1 3 5, आगे क्या आएगा 7, एरो अप है राइट, एरो डाउन है, आगे क्या आएगा लेफ्ट। सब्जेक्ट के बाद आपको pattern का पता होना चाहिए ताकि आपको पता हो कि आपने किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है, किसकी एमसीक्यूज ज़्यादा हैं, ताकि आप उसकी ज़्यादा Preparation कर सकें। अब mdcat में हमारे पास टोटल एमसीक्यूज जो हैं वो 182 टू 20 होते हैं। इसमें मैक्सिमम एमसीक्यूज जो होते हैं वो बायोलॉजी के होते हैं 80 टू 90, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स के ऑलमोस्ट इक्वल होते हैं 45 टू 55, और इसमें हमारे पास इंग्लिश में 20 टू 30 एमसीक्यूज होते हैं। एग्जैक्ट नंबर आपको इसलिए नहीं बताया गया क्योंकि लास्ट 2 टू 3 ईयर से जो नंबर हैं वो आगे पीछे हो रहे हैं और अभी 2023 में भी कोई एग्जैक्ट pattern अभी तक अनाउंस नहीं हुआ। नेक्स्ट आपने सिलेबस को अंडरस्टैंड करना है। इसमें सारी बुक्स नहीं होती बल्कि सिलेक्टिव टॉपिक्स होते हैं। आप सिलेबस पीडीएफ प्रिंट करा सकते हैं या इसको मोबाइल में भी ओपन कर सकते हैं, जैसा आपको इजी लगे। बायोलॉजी में मोस्टली ह्यूमन रिलेटेड टॉपिक्स होते हैं, प्लांट्स नहीं होते। केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक के डिफिकल्ट चैप्टर्स नहीं होते। इंग्लिश में ग्रामर एंड वोकेबलरी होती है, एफएससी बुक्स चैप्टर्स इंक्लूड नहीं होते। mdcat की Preparation के लिए आप अपना एक स्टडी प्लान बना सकते हैं। आपने सब्जेक्ट वाइज प्लानिंग करनी है, लाइक बायोलॉजी के ज़्यादा एमसीक्यूज़ हैं तो आपने उसको ज़्यादा टाइम देना है, फिजिक्स में न्यूमेरिकल्स होते हैं तो आपने उसकी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, इंग्लिश के कम एमसीक्यूज़ होते हैं तो आपने उसको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना। लॉजिकल रीजनिंग को, को भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना, ये उसी वक्त समझ के करने होते हैं, बहुत ज़्यादा Preparation की ज़रूरत नहीं होती। And study weak topic first. आपने गैदर करना है स्टडी मटेरियल्स को, top priority text book, practice books, past papers. mdcat 15,000 MCQs book में आल सब्जेक्ट्स हैं और आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन भी मिलेंगे और पास्ट पेपर क्वेश्चन को भी ऐड किया गया है।
डिलीवरी ऑर्डर प्लेस करने के लिए व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने मल्टीपल सोर्सेज से लर्न करना है। एफएससी की बुक्स तो आपने दो साल पढ़ी हैं, अपार्ट फ्रॉम टेक्स्ट बुक आपने अदर लर्निंग सोर्सेज को भी यूटिलाइज करना है, such as online lectures and practice books. You can also register in Ustad Foundation MDCAT session. इसमें लेक्चर होंगे, टेस्ट होंगे और टेस्ट के वीडियो डिस्कशन भी होंगी। आपने past paper and mock test की प्रैक्टिस करनी है। बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ऑफर कर रहे हैं मॉक टेस्ट को, जो कि स्पेसिफिकली डिज़ाइन किए गए हैं फॉर mdcat. अगर आपको किसी भी टॉपिक को अंडरस्टैंड करने में डिफ़िकल्टी हो रही है तो आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। आप अपने टीचर, अपने क्लासमेट एंड अपने सीनियर से गाइडेंस ले सकते हैं। आप स्टडी ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं। आप अपना एक स्टडी सर्कल बना सकते हैं जिसमें आप ये अपनी सारी डिफ़िकल्टीज को डिस्कस कर सकते हैं। आपने अपडेटेड रहना है, रेगुलरली ऑफिशियल वेबसाइट्स को चेक करना है अगर कोई भी चेंजेस हो रही है mdcat एग्जाम pattern और सिलेबस में। If you like my video, channel को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर दें। मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।
mdcat Session तमाम ज़बरदस्त है। इसमें क्लासेस की जो क्वालिटी है ज़बरदस्त है। उसके अंदर ऐसे महसूस होता है कि जैसे हम फिज़िकल पढ़ रहे हैं।
इसमें मुझे अच्छी तरह क्वालिफाइड टीचर मुझे मिले हैं।
The teachers are providing a good stuff for all the subjects according to pmc.